Hello everyone, good morning. तो चलिए पिछले वीडियो में आप लोगों को हम बताए थे NatureOfTheRoots के बारे में, और इस वीडियो में हम लोग करेंगे जो कुछ मैंने यहाँ पे इक्वेशंस लिखा है, Quadratic Equations है, जिसके नेचर के बारे में जानना है। नेचर मतलब बोले तो उसका जो रूट्स है वो रूट्स किस टाइप का रूट्स होगा, रियल होगा या इमेजिनरी होगा। अगर रियल है तो उसमें इक्वल रूट्स होगा या अनइक्वल रूट्स होगा, ठीक है। तो ये जो सारा काम होता है आपको रियल एंड इमेजिनरी रूट्स का, ये टोटल डिपेंड करता है किस पे, डिस्क्रिमिनांट पे। देखिए कभी-कभी आप लोग जब कोई Quadratic Equations को सॉल्व करते होंगे ना, तो वहां पे आपको सॉल्यूशन नहीं मिलता रहता है, जैसे फैक्टराइज नहीं होते रहा या सॉल्व करिएगा ऐसा लगेगा सॉल्व नहीं हो पा रहा है। तो ये सब आप पहले पता करिएगा सिर्फ किससे, डिस्क्रिमिनांट से। डिस्क्रिमिनांट अगर हम फाइंड कर लेते हैं तो उसी से पता चल जाएगा कि इक्वेशंस के पास रियल रूट्स होगा या नहीं होगा, ठीक है। सॉल्यूशन तो पॉसिबल ही है, चाहे वो उसका रूट्स रियल हो या इमेजिनरी हो, लेकिन टेंथ बेसिस पे सिर्फ और सिर्फ हम लोग फाइंड करते हैं रियल रूट्स के बारे में, ठीक है। तो तीन इक्वेशंस लिखा है यहाँ पे, मैंने दिया है क्वेश्चंस कि find the nature of the roots of the equations first third, first second third, ये तीन इक्वेशंस है, इसके नेचर के बारे में जानना है, ठीक है। तो क्वेश्चंस फर्स्ट की बात करें, फर्स्ट में क्या है, four x square minus five x plus three is equal to zero. देखिए सबसे पहले बात कि जब भी आप नेचर को जानना हो आपको, किसको, जब नेचर को पता करेंगे तो सबसे पहला काम होगा कि Quadratic Equations को जो है ना उसके जनरल फॉर्म में, उसका जो स्टैंडर्ड फॉर्म होता है उस फॉर्म में कन्वर्ट कर लेना। मतलब स्टैंडर्ड फॉर्म का कहने का मतलब जो x square plus b x plus c equal to zero, ठीक है, where a b c are real number and a does not equal to zero, मतलब एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट ए, एक्स का कॉफिशिएंट बी और सी कांस्टेंट टर्म हो गया। इसके जनरल फॉर्म में एक्सप्रेस होना चाहिए। तो यहाँ पे ये अरेंज्ड है, ठीक है, अरेंज्ड है। तो यहाँ क्या करेंगे, we find, we have to find discriminant d is equal to, तो डी is equal to क्या होता है, b square minus four a c, ठीक है। तो बी का वैल्यू देखिए, b is the coefficient of x, तो एक्स का कॉफिशिएंट क्या है, माइनस फाइव, ठीक है। तो माइनस फाइव का हम स्क्वायर कर लेंगे, माइनस फोर इंटू ए का वैल्यू क्या हो जाएगा फोर और सी का वैल्यू क्या हो जाएगा थ्री हो जाएगा, ठीक है। माइनस फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, माइनस फोर फोर जा सिक्सटीन, ठीक है, सिक्सटीन सिक्सटीन थ्री जा हो जाएगा फोर्टी एट। अब देखिए ट्वेंटी फाइव माइनस फोर्टी एट हो गया, तो इसमें से जब हम रिवर्स, अ, सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस ट्वेंटी थ्री। यहाँ पे जरा देखिए, जरा ध्यान से देखिए, हेयर देखिए ये सब थोड़ा सा लिखिएगा तो अच्छा रहेगा, आप लिख लीजिएगा। Here we observe that, here we observe that, D is less than zero, d is less than zero, क्योंकि डी का वैल्यू क्या है, नेगेटिव आ गया minus twenty three, and negative number, all the negative numbers are less than zero. Negative number क्या होता है, जीरो से छोटा हो गया, तो डी क्या हो गया आपको लेस देन जीरो हो गया। और मैंने नेचर्स ऑफ द रूट के रूट में बताया था कि जब डी नेगेटिव हो जाएगा तो रूट्स क्या हो जाएगा, रियल नहीं होकर के इमेजिनरी हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ लिखेंगे, यहाँ लिखेंगे सेकेंड में कि दिस या गिवन, ठीक है, गिवन इक्वेशन या this equations, I think given is best, ठीक है। तो given equation, given equations has no real roots, no real roots, ठीक है, that is imaginary roots लिख सकते हैं आप। तो इस इक्वेशंस के बाद रियल रूट्स नहीं होगा, ठीक है। जब रियल रूट्स नहीं होगा तो इसको आप फाइंड भी नहीं कर पाइएगा, अभी रियल के लिए इमेजिनरी निकलेगा, तो इमेजिनरी पे बात नहीं करना है, तो क्योंकि डी नेगेटिव हो गया, ठीक है। और यहाँ मैंने बताया था here we observe that d is less than zero, ठीक है। चलिए देखिए सेकेंड की बात करें तो सेकेंड नंबर में क्या है आपको two x square minus six x plus three is equal to zero, ठीक है, two x square minus six x plus three is equal to zero. तो first we find d, d is equal to b square minus four a c, okay. B, b what is b, तो b is the coefficient of x, तो here coefficient of x is minus six, ठीक है। तो माइनस सिक्स का स्क्वायर हो जाएगा, माइनस फोर इंटू ए का वैल्यू टू इंटू सी का value three, minus six multiplied itself two times, तो क्या हो जाएगा आपको थर्टी सिक्स हो जाएगा, माइनस फोर टू जा एट और एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, ठीक है, और thirty six minus twenty four is gives twelve. देखिए तो यहाँ पे d क्या हो गया, पॉजिटिव है, d is positive, ठीक है। तो here we observe that d is greater than zero, not zero, greater than zero, ठीक है। d क्या है आपको जीरो से बड़ा है, ठीक है। डिस्क्रिमिनेंट यहाँ पे क्या है आपको जीरो से बड़ा है, तो जब डिस्क्रिमिनेंट ग्रेटर देन जीरो होगा तो इक्वेशंस के पास आपको रियल रूट्स होगा। और रियल के साथ साथ मैंने बताया था कि जब d is greater than zero then equations has real roots as well as unequal, ठीक है। तो यहां लिखेंगे given equation, given equations has real, given equations has real and real and unequal root, unequal roots, unequal दोनों रूट्स बराबर नहीं, दोनों अलग अलग रूट्स होगा, ठीक है। तो अभी मैंने आपको सिर्फ नेचर के बारे में बता रहा है क्योंकि इस क्वेश्चन में ये नहीं कहा गया है कि रूट्स फाइंड करना है, ठीक है। तो रूट्स फाइंड करने के लिए नहीं बोला गया, यहाँ पे सिर्फ रूट्स के नेचर के बारे में बताया गया, ठीक है। तो दूसरा क्वेश्चन हो गया। चलिए इसमें थर्ड के बारे में बात करते हैं। थर्ड देखिए, थर्ड क्या कह रहा है, ओके। तो थर्ड में I think मुझे लगता है कि यहाँ मैंने तीन क्वेश्चन उठाया एक सीरीज से, तो तीनों तीन तरह का हो जाएगा। देखिए थर्ड में क्या है आपको three x square minus four root three x और plus four is equal to zero. सबसे पहला काम कि क्वेश्चंस को स्टैंडर्ड फॉर्म में होना चाहिए, तो ये ऑलरेडी स्टैंडर्ड फॉर्म में है, ठीक है। तो डी फाइंड करेंगे, b square minus four a c, तो बी व्हाट इज बी, तो b is the coefficient of x, ठीक है। तो माइनस फोर रूट थ्री का स्क्वायर कर लेते हैं, माइनस फोर इंटू ए का वैल्यू थ्री और सी का वैल्यू फोर हो गया, ठीक है। देखिए माइनस माइनस तो प्लस हो ही जाएगा स्क्वायर करने के बाद, तो फोर रूट थ्री को फोर रूट थ्री से अगर आप मल्टीप्लाई करते हैं तो फोर फोर जाता सिक्सटीन हो जाएगा, ठीक है। और रूट थ्री रूट थ्री को मल्टीप्लाई करिएगा तो थ्री हो जाएगा, तो कुल मिलाकर के यहाँ सिक्सटीन थ्री जा फोर्टी एट हो जाएगा, ठीक है। अब इसको मल्टीप्लाई करिएगा तो फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व फोर जा forty eight, forty eight minus forty eight zero, d is equal to zero. देखिए, और जब बताए थे आपको कि नेचर में जब डिस्क्रिमिनांट, ठीक है, डिस डिस्क्रिमिनांट, डिस्क्रिमिनांट को हिंदी में विवेचक बोलते हैं, क्या बोलते हैं, विवेचक, ठीक है, विवेचक, विवेक, विवेचक। तो जब डिस्क्रिमिनांट का वैल्यू जीरो हो जाएगा तो इक्वेशंस के पास रियल रूट्स होगा और क्या होगा, इक्वल रूट्स होगा, ठीक है। तो यहां लिखेंगे given equation, here we observe that d is equal to zero, so given equation, so given equation has real, real and real and equal roots, equal roots, ठीक है, रियल एंड इक्वल रूट्स। क्या क्या देखिए, ये तीन क्वेश्चंस में आपको हम तीन तरह का किए हैं, एक बार और सीखिए। देखिए क्या पहले वाला क्वेश्चंस में निकला, फर्स्ट क्वेश्चन में निकला d is less than zero, तो d is less than zero में no, no real roots, no real roots, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन में क्या निकला था, d is greater than zero, तो इसमें आपको रियल एंड अनइक्वल रूट्स हो गया, अनइक्वल। और तीसरे वाला क्वेश्चन में d बराबर जीरो आ गया, तो इसमें रियल एंड इक्वल रूट्स आ गया, ठीक है। यही तीन क्वेश्चंस बताएं। पहले वाला में क्या था, d नेगेटिव था तो नॉट रियल यानी नो रियल। तीसरे और सेकेंड क्वेश्चन में आपको d बड़ा हो गया जीरो से, यहाँ आया ना d is greater than zero, तो इक्वल गिवन इक्वेशंस होगा यहाँ पे, ठीक है। अच्छा, given equations has real and unequal roots, जब d बड़ा होगा जीरो से तो real and unequal, U N unequal roots. और जब और थर्ड में आपको d बराबर जीरो हो गया तो क्या होगा, रियल एंड इक्वल रूट्स होगा, ठीक है। तो होप आपको हमने यहाँ पे आ, तीन क्वेश्चंस दिखाया है और जो नेचर ऑफ रूट्स होता है थ्री टाइप्स का टोटल, उसी पे बेस्ड था, तो आपको समझ में आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, कुछ समझ में आया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक करें। Thanks for watching.